जी हाँ, induction खरीदने के बाद जो है induction बेस बर्तन लेने के लिए जो है बहुत सावधानी अपनाना पड़ता है कि कौन सा बर्तन खरीदें। मेरे कहने का मतलब है कि दो टाइप के होते हैं, एक Elmuneiyam का और एक स्टील के बर्तन। इसमें ध्यान रखना पड़ता है कि हमारे लिए फ़ायदेमंद कौन सा है, Elmuneiyam का या स्टील का। तो मैंने ये बर्तन दोनों लिए हैं, स्टील का भी और Elmuneiyam का भी, और दोनों बर्तन मैं एक साल से यूज कर रहा हूँ। तो मैं अपना ओपिनियन आपको दूंगा कि आपको कौन सा बर्तन लेना चाहिए, स्टील का या Elmuneiyam का। वैसे तो कुछ लोगों को खाना बनाना Elmuneiyam में अच्छा लगता है, कुछ लोगों को स्टील में। मतलब कुछ लोगों का ज़्यादातर लोग Elmuneiyam के बर्तन में ही खाना बनाना पसंद करते हैं, क्योंकि आ, स्टील जो होता है बहुत जल्दी हीट होता है और जो है तड़का वड़का लगाते वक्त जो है जल जाता है जल्दी से, तो पसंद ज़्यादातर यही होता है। और एक लेकिन एक बात और है कि जो induction होता है इस पे जो है Elmuneiyam वाले बर्तन जो है डिटेक्ट नहीं करते हैं, मतलब Elmuneiyam Elmuneiyam का बर्तन इस पे से काम नहीं करता है और स्टील बर्तन जो है induction पे काम करता है। लेकिन ये Elmuneiyam का बर्तन जो बनाया गया है ये induction के लिए बनाया गया है, मतलब ये induction पे ये Elmuneiyam का बर्तन काम करेगा। जब आप दुकानदार के पास जाएंगे और बोलेंगे कि induction बेस हमें बर्तन चाहिए Elmuneiyam में, तो ये बर्तन ऐसे देंगे कि इसके पीछे जो है स्टील या लोहे की प्लेट एक लगी होगी, तो ये जो है induction पे काम कर जाएगा, क्योंकि ये लोहा या स्टील ही डिटेक्ट करता है, तो इसके पीछे प्लेट लगी होती है तो ये बर्तन काम करता है, क्योंकि लोहे या स्टील की वजह से पूरा भगोना गर्म हो जाता है। लेकिन स्टील में ऐसा नहीं है, स्टील में ये फ्लैट होना चाहिए। वैसे तो induction बेस वाला हमने ये ख़रीदा है, लेकिन induction बेस वाला नहीं लेंगे भगोना, स्टील का नॉर्मल भगोना भी लेंगे, लेकिन वो ये नीचे का फ्लैट होना चाहिए, वो जो है induction पे काम बढ़िया से कर जाएगा। लेकिन जो है मैं सजेस्ट यही करूँगा कि आप जो है Elmuneiyam का न लें, और लें भी तो बहुत अच्छी क्वालिटी का लें, क्योंकि मैं जो है ये induction के लिए लाया था, ये बारह सौ रुपये का है और ये स्टील का आठ सौ का है। वैसे छोटा है ये, रेट लगभग सेम ही हो रहा है उस हिसाब से, छोटा बड़ा के हिसाब से। तो ये Elmuneiyam का हमारे हिसाब से न लें, इसलिए कि देखिए ये लेंगे तो इसके पीछे एक प्लेट लगी हुई होगी स्टील या लोहे की, तो ये जो है ज़्यादातर यही होता है कि कुछ दिन चलने के बाद जो है ये प्लेट जो है गर्म होकर ऑटोमेटिक निकल जाती है, तो इसलिए न लें, या फिर लें भी तो अच्छी क्वालिटी का लें और गारंटी वाला लें। वैसे तो मैं अच्छी क्वालिटी का ही ये लिया था, लेकिन मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं थी, तो हो सकता है मुझे उन्होंने गड़बड़ दे दिया है, जो कि आईएसआई मार्क भी है, होलो मार्क भी है इस पर, लेकिन फिर भी जो है ये अच्छी क्वालिटी का नहीं है, ये निकल गया था। फिर मैं गया दुकानदार के पास, शिकायत किया कि आप मुझे अच्छी क्वालिटी का नहीं दिए, तो उन्होंने हमें सजेस्ट किया कि इसके बजाय आप स्टील का ख़रीद के ले जाएं, तो ये बहुत बढ़िया है। तो इस बर्तन का जो है उन्होंने एक साल की गारंटी भी ली, और इसके पीछे भी देखिए एक प्लेट लगा हुआ है ये, ये प्लेट लगा हुआ है। तो मैंने जो है लेते वक्त उनसे कहा कि ऐसा ना हो कि ये भी दो चार महीने के बाद जो है ये भी निकल जाए। तो उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, एक साल की तो हमारी गारंटी है, लेकिन दो चार दस साल तक आराम से बनाए, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ऐसा तो छः महीने से इस पर हम खाना बना रहे हैं, कोई अभी तक दिक्कत नहीं आई है। और ये तीन महीने में ही इसका प्लेट जो है निकल गया था। तो अब ये काम का नहीं है, अब ये induction पे काम नहीं करता है। तो आप ध्यान रखें, अगर ले Elmuneiyam का बर्तन तो गारंटी वाला लें, ध्यान से लें, अच्छी क्वालिटी का लें, नहीं तो स्टील का लें तो स्टील में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इतना ही था वीडियो, अब इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो चलिए हम मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में।